भारतिय कंपनियों का बोल बाला लगाता आर्ज जारी है स्नैक्स बनाने वाली कंपनी हल्दीराम की कमाई वित्तवर्ष 2016 में 13 प्रतिशत की बढ़ोतरी के साथ 4000 करोड रुपे का स्तर पार कर गई इस हसाब से इसका रिवेन्यू हिंदुस्तान युनिलीवर के पैकेजड फूड डिवीजिन और नेसले मैगी का दोगुना और दिगज अमेरिकी फास्ट फूड चेन डॉमिनोज और मेकडॉनल्स के टोटल इंडियन बिजनस के रिवेन्यू के बराबर है भारत में हल्दिराम तीन अलग अलग बिजनस में है और हर बिजनस में करोडों के मुनाफ़े में है हल्दिराम एक चीज साफ हो जाती है कि चाहे वो फास्ट फूड हो या चना चबाना दोनों ही केटिगरी में MNC ब्रैंड की भरमार के बावजूद बाजार पर परमपरागत हारतिय स्नैक्स का दबदबा है एक्सपर्ट के मुताबिक हल्दिराम ब्रैंड की रीटेल सेल्स पाँच हजार करोड से ज्यादा हो सकती है 1937 में बिकानेर के अगरवाल परिवार का एक छोटी सी दुकान से शुरू हुआ बिजनेस ब्रैंड बनने के दौरान विवादों में घिरा, उबरा और बढ़ा हल्दिराम अगरवाल परिवार का लॉंच किया गया ये ब्रैंड, पारले के बाद दूसरा सबसे बड़ा इंडियन ब्रैंड है ब्रैंड ने रेस्टरा और कैज्वल डाइनिंग से शुरुआत की थी अब कमपनी के रिवेन्यू में 80 प्रतिशत से ज़ादा योगदान पैकेजड प्रोडक्ट्स का है तो एक बार फिर से ये साबित हो गया कि भारतियों को कोई भी सारी नहीं है चाहे खाना बनाना हो या खाना हो या बेचना हो एनमेफ न्यूस की रिपोर्ट